नमस्कार साथियों, आप सभी लोग देख रहे होंगे कि आपकी UPSC और स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए ये सभी क्लासें कवर करवाई जा रही हैं। और इसमें आप देखेंगे कि हम लोगों ने प्राचीन भारत का इतिहास भी कवर कर लिया है, मध्यकालीन भारत का इतिहास भी हम लोग कवर कर चुके हैं। अब हम लोग आधुनिक भारत का इतिहास कवर कर रहे हैं। और इसमें लास्ट क्लास में हमने जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था ना, उसका भारत की राजनीति पर क्या प्रभाव पड़ा, उस समय भारत में कौन-कौन से आंदोलन चले, क्या-क्या हुआ, उस पर एक विस्तार से चर्चा की हुई थी। और आज की इस क्लास में मैंने भारत स्वतंत्रता की ओर किस तरह से बढ़ा है उस पर बात करनी है। 1943 से लेकर 1947 के बीच जो भी घटनाएं हुई हैं उन्हें देखना है। इससे पहले आप लोगों को एक जानकारी दे दूं कि आप देखिए, आप में से कई लोगों के सवाल रहते हैं, क्या वनडे एग्जाम होते रहते हैं? जैसे आप देखते होंगे कि स्टेट लेवल पर आपकी शिक्षक भर्तियां होती रहती हैं, कांस्टेबल, एसआई, और आप देखते हैं पटवारी पोस्ट ऑफिस के लिए होती रहती हैं। या फिर आपने देखा होगा कि आपका सेंट्रल लेवल पर SSC, Bank, Railway, इस तरह के तमाम एग्जाम होते रहते हैं। तो क्या इनके लिए भी ये क्लासें काम आ सकती हैं, महत्वपूर्ण हो सकती हैं? तो मैं बार-बार बोलता हूं आपसे, आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चन पेपर उठा के देखिए और उसके बाद इन क्लासों को देखिए। अगर इतिहास से आपकी पेपर में, आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं तो उन सभी एग्जाम के लिए एक क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। और इसकी एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। तो इसी में सभी क्लासें आपको मिल जाएंगी, चाहे वो इतिहास की हो, भूगोल की हो, संविधान की हो, अर्थव्यवस्था की हो, या आप देखिए सामान्य विज्ञान की हो, पूरा प्रीलिम्स का सिलेबस आपको कवर मिल जाएगा। अब हम लोग भी चलते हैं आज़ादी की तरफ। और ये आज़ादी हम लोगों को जो मिली है ना, ये इतनी आसानी से नहीं मिली है। और शायद जो कहते हैं ना, वो एक कहावत है कि जो आसानी से मिल जाए उसकी हमें कदर नहीं रहती है। आप देखिए जो अधिकार मिले हुए हैं हमें, जो आज़ादी मिली हुई है, इसके लिए कितने लोगों ने अपनी जान दी, कितने लोगों को यातनाएं झेलनी पड़ी। आप इतिहास पढ़िएगा। भारत छोड़ो आंदोलन तत्कालिक रूप से असफल जरूर रहा, क्योंकि इससे इससे भारत को शीघ्र स्वतंत्रता नहीं कराया जा सका, स्वतंत्र नहीं कराया जा सका, परंतु जनचेतना जगाने में इसका महत्वपूर्ण योगदान रहा है। देश का कोई भी आंदोलन हो, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो, कोई भी हो, उसके बाद छोटे बड़े, देश की आज़ादी में सबका योगदान रहा है। उन आंदोलनों से कुछ सीखा है हम लोगों ने और आगे बढ़े हैं।
और इन, इस आंदोलन ने विश्व के कई देशों को भारतीय जनमानस के साथ खड़ा कर दिया और चीन के तत्कालिक मार्शल व्यांग काई सेक ने 25 जुलाई 1942 को अमेरिका के राष्ट्रपति रूजवेल्ट को पत्र लिखा था कि अंग्रेजों के लिए श्रेष्ठ नीति यह है कि वे भारत को पूर्ण स्वतंत्रता दे दें। अमेरिकी राष्ट्रपति रोज रूजवेल्ट ने भी इसका समर्थन किया था। और 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के बाद जब कांग्रेस के बड़े नेता जेल से रिहा हुए तो उन्हें इस बात की अपेक्षा थी कि ब्रिटिश दमन ने दमन ने भारतीय जनता का मनोबल तोड़ दिया होगा। परंतु आगा, आगामी तीन प्रमुख घटनाओं ने यह सिद्ध कर दिया कि जनता की जुझारू जुझारू शक्ति पहले की अपेक्षा कहीं ज्यादा बड़ी है। और इसके साथ ही यह स्पष्ट हो गया कि जनता पूर्ण स्वतंत्रता से नीचे कुछ भी स्वीकार नहीं करेगी। ये तीन घटनाएं कौन कौन सी थी, इन्हें देख लीजिए आप लोग। इसमें आप देखिए आजाद हिंद फौज पर मुकदमा और राशिद अली के खिलाफ मुकदमा और रॉयल इंडियन नेवी के नाविकों की हड़ताल। और आप देखिए कि अंग्रेज बड़े इंटेलिजेंट थे। आप देखिए हमारे ही लोगों को भर्ती करके उन्हें सेना में, पुलिस में व्यवस्था में रख के हम लोगों पर ही शासन चला रहे हैं। और आप देखिए जब भी कोई आंदोलन होता था तो बड़े बड़े नेताओं जैसे गांधी हों, पंडित जवाहरलाल नेहरू हों, सुभाष चंद्र बोस हों, इन लोगों को उठाकर जेल में डाल दिया जाता था कि कोई इनका नेतृत्व करता इस आंदोलन का ना बचे और ये आंदोलन बिखर जाए। आजाद हिंद फौज का मुकदमा अगर हम लोग सबसे पहले देखें तो आप देखेंगे ब्रिटिश साम्राज्य को उखाड़ फेंकने के लिए सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में सितंबर 1942 में आजाद हिंद फौज की स्थापना की और इस संगठन ने द्वितीय विश्व युद्ध में जापान द्वारा बंदी बनाए गए भारतीय सैन्य अधिकारियों और सैनिकों को संगठित करके एक सशक्त अधिनियम अभियान द्वारा अंग्रेजों को भारत से बाहर निकालने के लिए अंतिम संघर्ष की योजना बनाई। और सुभाष ने द्वितीय विश्व युद्ध को अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष का उपयुक्त अवसर मानते हुए जापानी सैनिकों के सहयोग से अंग्रेजों के विरुद्ध एक आक्रामक अभियान छेड़ा और इस संगठन को अपने उद्देश्य में कुछ हद तक सफलता अवश्य मिली, पर द्वितीय विश्व युद्ध में जापान के पराजित होने के साथ ही आजाद हिंद फौज को भी आत्मसमर्पण करना पड़ा, क्योंकि जिससे हम लोग मदद ले रहे थे, जिससे आजाद हिंद फौज मदद ले रही थी, वो उसकी हार हो जाती है। इसके बाद आजाद हिंद फौज के अधिकारियों और सैनिकों को गिरफ्तार कर उन पर भारत में मुकदमा चलाने का निर्णय लिया जाता है। और आजाद हिंद के अधिकारियों में कर्नल प्रेम सहगल, मेजर शहनवाज और कर्नल कर्नल गुरुदयाल सिंह ढिल्लो थे, जिन्हें बंदी बनाकर ब्रिटिश सरकार उनके खिलाफ क्रूरता और वर्ता का मुक, बर्बरता का मुकदमा चला रही थी। और इसमें अधिकतम सजा के रूप में तीनों को फांसी होती। और आजाद हिंद फौज के सिपाहियों से जनता की गहरी भावनाएं भी जुड़ी हुई थी। सरकार के प्रति जनता में रोष यानी कि गुस्सा विभिन्न माध्यम से हो रहा था और बहिष्कार, प्रदर्शन, जनसभा आदि तो आम बात थी इस समय। और कलकत्ता में गुरुद्वारों का प्रयोग आजाद हिंद फौज के फौजियों के पक्ष में प्रचार के केंद्र के रूप में किया गया। छात्रों ने इसमें पढ़ बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया।
और कांग्रेस ने आजाद हिंद फौज बचाओ समिति का गठन किया और रिहा किए गए फौजियों को आर्थिक सहायता देने, उनके लिए रोजगार की व्यवस्था करने के लिए आजाद हिंद फौज राहत और जांच समिति बनाई गई। इस कार्य के लिए देश भर के लोगों ने अपना योगदान भी दिया और फौजियों की ओर से मुकदमा भोला भाई देसाई के नेतृत्व में सप्रू काटजू आसफ अली की एक टीम लड़ रही थी। और इस मुकदमे की सबसे विशेष बात यह रही कि ब्रिटिश राज का परंपरागत समर्थक माने जाने वाली सरकारी कर्मचारी वर्ग, सशक्त सेना वर्ग खुलेआम आजाद हिंद फौज के सेनानियों के समर्थन में खड़ा हो गया था। और बड़े समय से आप देखिए गांधी जी अहिंसा की बात कर रहे थे कि हाथ जोड़कर प्रार्थना पत्र लिखकर मीटिंग करके आज़ादी दे दी जाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं मिल रहा था। तो इसलिए आप देखिए लोगों का जुड़ाव भी आज़ाद हिंद फौज की ओर दिखाई दे रहा था। मुस्लिम लीग, कम्युनिस्ट पार्टी, यूनियनवादी अकाली दल, जस्टिस पार्टी, हिंदू महासभा, हिंदू महासभा आदि ने भी अपना पूर्ण समर्थन दिया इन्हें। किन्हें? जो आजादी, जो आजाद हिंद फौज के सैनिक थे, जो कर्मचारी थे उन्हें। और रा, राशिद अली केस क्या था, इसके बारे में जान लीजिए। 1946 में आजाद हिंद फौज के कैप्टन राशिद अली को सात साल की कैद की सजा दी गई और मुस्लिम लीग के नेतृत्व में छात्रों ने कलकत्ता में एक बड़ा जुलूस निकाला जिसमें हर वर्ग, जाति, धर्म के छात्रों ने हिस्सेदारी की और अंततः पुलिस ने इन पर गोलीबारी और लाठीचार्ज किया। और हालांकि राशिद अली के खिलाफ चलने वाले मुकदमों पर बना विद्रोही माहौल कुछ शहरी इलाकों तक ही केंद्रित रहा, किंतु आजाद हिंद को आजाद हिंद को लेकर चलने वाली नागरिक संघर्ष गांव और कस्बों तक फैल गया, यानी कि हर जगह देखने को मिलेगा। सुभाष और आजाद हिंद फौज का क्या संबंध रहा है सुभाष चंद्र बोस का? तो जुलाई 1921 में स्वदेश लौटने पर चितरंजन दास और गांधी जी की प्रेरणा से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल हो गए और चितरंजन दास उनकी राजनीतिक गुरु हैं। ये आपका वनडे एग्जाम में पूछ लेगा कि सुभाष चंद्र बोस के चित्र राजनीतिक गुरु कौन थे? चितरंजन दास। आप लोगों को एक जानकारी देनी है, आप बताइए कि महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? सुभाष को पहली बार दिसंबर 1921 में छह माह की सजा हुई। जर्मन की जनता ने सुभाष को नेताजी से संबोधित किया था, यह भी याद रखिएगा। आजाद हिंद फौज का ख्याल सबसे पहले मोहन सिंह के मन में आया था और 1 सितंबर 1942 को आजाद हिंद फौज की पहली डिवीजन का गठन किया गया था। सुभाष मोहम्मद जियाउद्दीन के छदम नाम से काबुल पहुंचे थे और आप देखेंगे सुभाष जर्मन जापानी पनडुब्बियों से 2 जुलाई 1943 को सिंगापुर पहुंचते हैं। वहां से वह टोक्यो गए और जापान प्रधानमंत्री तोजो से मुलाकात की। और आप देखेंगे कि अंग्रेजों के खिलाफ थे कौन? जापान।
और 21 अक्टूबर 1943 को सुभाष चंद्र ने सिंगापुर में स्वाधीन भारत की सरकार का गठन किया और विश्व की नौ शक्तियों ने, जिसमें आप देखते हैं Japan, Germany, Burma, Philippines, Korea, Italy, चीन, मंचुको और आयरलैंड सम्मिलित थे, ने इन सरकार को मान्यता दी। तो बहुत सारे देश आप देखिए सुभाष चंद्र बोस को सपोर्ट भी कर रहे थे, उनकी सरकार को मान्यता भी दे रहे थे। 6 जुलाई 1944 को सुभाष ने गांधी जी को संबोधित करते हुए राष्ट्रपिता कहा था। ये भी कई बार पूछ लेता है कि बापू को, महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने। 7 जुलाई 1943 को रास बिहारी बोस ने आजाद हिंद फौज की कमाल सुभाष चंद्र बोस को सौंप दी थी और सुभाष ने आजाद की फौज का मुख्यालय रंगून और सिंगापुर में बनाया था। ये भी याद रखिएगा। एक आप देखते हैं कि रॉयल इंडियन नेवी का विद्रोह हुआ था। ये क्या था? ये फरवरी 1946 की बात है। कब की? फरवरी 1946 की बात है। बंबई में एच एम आई एम तलवारे तलवार के 1100 नाविकों ने नस्लवादी भेदभाव और अखाद्य भोजन के विरोध में हड़ताल कर दिया, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अंग्रेज नस्लीय भेदभाव भी करते थे, खाने पीने में भी भेदभाव करते थे। साथ ही उन्होंने मांग की कि नाविक बीसी दत्त, जिन्हें जहाज की दीवारों पर भारत छोड़ो लिखने के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। अब अगर आप सोचें कि सैनिक हमारे, हमारे लोग अगर भारत छोड़ो लिख दें तब भी उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता था। इन्हें रिहा, इनके रिहा करने की मांग उठने लगी। क्या उठने लगी? मांग उठने लगी। और आप देखेंगे कि अगले दिन यह अफवाह फैल गई कि तलवार के नाविकों पर गोली चली। परिणाम स्वरूप कोर्ट बैरक एवं कैसल के सैनिक भी नौसेना के साथ शामिल हो गए और विरोध मुंबई की सड़कों तक पहुंच गया। और शीघ्र ही स्थानीय नागरिकों ने भी व्यापक रूप से अपनी भागीदारी देना आरंभ कर दिया और बंबई की खबर कराची पहुंची, वहां पर भी नौसेना ने हड़ताल कर दी और शीघ्र ही मद्रास, विशाखापट्टनम, कलकत्ता, दिल्ली, कोचीन, जामनगर, अंडमान, बहरीन तक यह सिलसिला फैल गया। और इसे दबाने के लिए सरकार ने अत्यंत कठोरता से काम किया। कैसे? कठोरता के साथ काम किया। आप लोगों ने पहले इतिहास में पढ़ा होगा कि आप देखते होंगे कि किसी एक पर अत्याचार होता था, किसी संगठन पर प्रतिबंध लगाया जाता था और किसी व्यक्ति को उठाकर अगर जेल में डाला जाता था तो बहुत सारे लोग ऐसे होते थे जो कुछ नहीं बोलते थे। आप देखिए, पहले एक राजा अंग्रेजों की मदद कर रहा होता था, दूसरा आप देखिए अंग्रेजों के खिलाफ लड़ रहा होता था। लेकिन यहाँ तक आते आते लोगों की और सभी की मन में एक सवाल साफ हो गया कि अगर भारतीयों को आज़ादी चाहिए अंग्रेजों से, ब्रिटिश सरकार से, तो सबको एक होकर लड़ना होगा। किसी एक के विरोध भी अगर किसी तरह की कार्रवाई होती है तो उसके सपोर्ट में खड़ा होना होगा।
और इन तीन ही घटनाओं से कुछ सामान्य निष्कर्ष सामने आए। पहला तो आप देखिए कि भारतीयों, भारतीय मामले में भारतीय अब विदेशी ताकतों के निर्णय को मानने के लिए कतई तैयार नहीं थे। और दूसरे सरकारी सेवक सैनिकों ने भी अंतर्मन से यह स्वीकार कर लिया था कि ब्रिटिश सत्ता अब शीघ्र ही समाप्त होने वाली है। और यही कारण है कि अब वह खुलकर ब्रिटिश विरोध में शामिल होने लगे थे। और तीसरी, जनता एक सामान्य मुद्दे पर भी पूरी एकजुटता और ताकत के साथ ब्रिटिश विरोध के लिए तत्पर होने लगी थी। और इन सब घटनाओं ने एक ने एवं अंतर्राष्ट्रीय दबाव ने ब्रिटिश सत्ता को मजबूर कर दिया कि वह यथाशीघ्र भारत छोड़कर जाने का निर्णय कर लें। और अंग्रेजों को भी ये समझ में आ गया कि यहाँ कुछ और दिन दाल गलने वाली नहीं है। एक आप देखते हैं कि इसके बाद कैबिनेट योजना आती है, 1946 की बात है। 1946 के चुनाव के बाद कांग्रेस और लीग की मजबूत स्थिति के कारण यह समस्या उठी कि भारत के दो भागों में तालमेल किस प्रकार किया जाए, क्योंकि प्रत्येक भाग स्वायत्तता और स्वाधीनता की मांग कर रहा था। 1 जनवरी 1946 को भारत सचिव पैथिक लॉरेंस ने घोषणा की कि ब्रिटिश जनता ब्रिटिश जनता तथा वहां की सरकार चाहती है कि भारत ब्रिटिश राष्ट्रमंडल में पूर्ण और स्वतंत्र बराबरी का पद शीघ्रता से प्राप्त कर ले। और इसके बाद आप देखेंगे ब्रिटिश प्रधानमंत्री एटली ने 19 फरवरी 1946 में घोषणा की कि भारतीय राजनीतिक समस्याओं के समाधान के लिए ब्रिटिश कैबिनेट मंत्रियों का एक मिशन भारत जा रहा है। और इस मिशन में भारत सचिव Lord Pethick Lawrence, board of trade के अध्यक्ष स्टीव स्टेफर्ड क्रिप्स और first first lord of Admiralty A B Alexander शामिल थे। और ब्रिटिश संसद के कैबिनेट सदस्यों ने से मिलकर इसका गठन हुआ और इसलिए इसे कैबिनेट मिशन के नाम से आप लोग जानते हैं। और आप देखेंगे कि यह मिशन 23 मार्च को भारत पहुंचता है और मिशन का उद्देश्य था कि ऐसी व्यवस्था स्थापित की जाए जिसके द्वारा भारत के लोग ही स्वतंत्र भारत की स्थिति का निश्चय करें और अंतरिम व्यवस्था भी करें। मिशन ने 5 सप्ताह तक प्रांतीय गवर्नरों और वायसराय की कार्यकारिणी परिषद के सदस्यों, विभिन्न दलों के नेताओं, अल्पमत वाले समुदायों और विशेष हितों के प्रतिनिधियों, प्रांतों के मुख्यमंत्रियों और प्रसिद्ध व्यक्तियों से और भारतीय रजवाड़ों के प्रतिनिधियों से बातचीत की। इनकी सलाह मशवरा हुआ और लीग और कांग्रेस के नेताओं से भी वार्ताओं का दौर चला, लेकिन कोई सर्वसम्मत हल नहीं निकला। तो मिशन ने शिमला में एक त्रिदलीय सम्मेलन का आयोजित किया। कहाँ? शिमला में। और इसमें कांग्रेस की तरफ से अबुल कलाम आजाद, पंडित जवाहरलाल नेहरू और सरदार पटेल, लीग की तरफ से मोहम्मद अली जिन्ना, लियाकत अली खां और नवाब इस्माइल खां, और सरकार की ओर से देखेंगे आप लोग कि वायसराय और मिशन के तीनों सदस्यों ने भी भाग लिया। और यह सम्मेलन 5 मई से आप 11 मई तक चला, लेकिन कोई निष्कर्ष नहीं निकला क्योंकि लीग पाकिस्तान की मांग छोड़ने को तैयार नहीं थी, यानी कि अलग देश बनाने की बात कर रही थी, अपने आप को परिणाम स्वरूप मिशन ने अपनी तरफ से 16 मई 1946 को एक योजना रखी और जिसके प्रमुख प्रावधान ये थे, तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए ये प्रावधान। इसके अनुसार ब्रिटिश भारत और देसी रजवाड़ों का एक संघ बनना बनाना चाहिए। इस संघ के हाथ में विदेशी मामले, रक्षा और यातायात के मामले होंगे। संघ की एक कार्यकारिणी होगी और तथा भारत और रजवाड़ों की एक विधानसभा भी होगी और इस सभा में कोई भी सांप्रदायिक मसला सभी की सहमति और बहुमत से ही हल होगा और संघीय विषयों के अतिरिक्त आप देखेंगे सभी विषय प्रांतों के अधीन होंगे। रियासतें संघ को सौंपे गए अधिकारों के अलावा सभी विषयों को अपने अधीन रखेंगी और प्रांतों को अपनी कार्यकारिणी और विधानसभा विधानसभाएं बनाने की स्वतंत्रता होगी। और संघ और प्रांतों के संविधान में संविधानों में यह व्यवस्था होनी चाहिए कि कोई भी प्रांत अपनी विधानसभा के बहुमत से 10-10 साल पर संविधान पर पुनर्विचार करने को कह सकता है। कैबिनेट मिशन ने संविधान सभा में कुल तीन सौ नवासी सदस्यों के चुनाव की बात की, जिसमें आप देखेंगे दो सौ बानवे सदस्य दो सौ बानवे सदस्य ब्रिटिश भारत के, आप देखेंगे तिरानवे सदस्य देसी रियासतों के और चार कमिश्नरी क्षेत्र के प्रतिनिधि होंगे। प्रांतों को तीन हिस्सों में विभाजित किया गया। इसमें कौन कौन थे इसमें? इसमें आप देखेंगे कि प्रांतों को तीन हिस्सों में विभाजित किया गया। हिंदू बहुमत वाले प्रांतीय गुट, जिसमें मद्रास, बंबई, संयुक्त प्रांत, बिहार, मध्य प्रांत, उड़ीसा होंगे। और मुस्लिम बहुल बहुमत के पश्चिमोत्तर प्रांतीय गुट, जिसमें पंजाब, पश्चिमोत्तर सीमांत प्रदेश और सिंध और बलूचिस्तान होंगे। तीसरे गुट में आप देखेंगे बंगाल और आसाम को रखा गया। और आप देखिए कि आज़ादी के समय आप लोग पढ़ते हैं पाँच सौ पैंसठ के करीब रियासतें थीं। अगर आप सोचिए कि सभी अपने अपने को देश बना लेती, तो आप अगर दिल्ली से आप देखिए कि उत्तर प्रदेश जाते हैं तो एक दो रियासतों को आप लोग पार जाते, यानी कि एक दो सौ, एक दो देशों की यात्रा करना शुरू कर देते। समझ रहे हैं आप लोग? और इन गुटों के प्रतिनिधि प्रत्येक प्रांतों का संविधान बनाने के लिए अलग-अलग सभा करेंगे। प्रांतों को अपने गुटों से अलग हो जाने का अधिकार नए संविधान के, के पूरी तरह बन जाने और इसके आधार पर पहला चुनाव होने के बाद होगा। छोटे अल्पसंख्यक वर्गों के लिए सलाहकार कमेटी बनेगी। संघीय संविधान सभा संघ के संविधान को तैयार करेंगी। सांप्रदायिक मुद्दों पर यह आवश्यक होगा कि प्रत्येक वर्गों के बहुमत से ही निर्णय हो। एक ऐसी अंतरिम सरकार कायम की जाएगी जिसको लगभग सभी राजनीतिक दल की मान्यता प्राप्त हो। अब हम लोग आज़ादी की ओर बढ़ रहे हैं, देखिए धीरे धीरे। और इसके बाद आप देखेंगे कि 29 जून 1946 को कैबिनेट मिशन भारत से वापस चला गया और लीग और कांग्रेस ने ना चाहते हुए भी प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया। और 16 अगस्त 1946 को लीग ने सीधी कार्यवाही दिवस की शुरुआत की और लीग की इस कार्यवाही का उद्देश्य सांप्रदायिक दंगे फैलाना, आतंक का माहौल बनाकर यह सिद्ध करना कि हिंदू मुसलमान एक साथ नहीं रह सकते। और ये हुआ भी।
और यह व्यवस्था की गई कि संविधान निर्मात्री सभा का गठन अप्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा होगा। इस उद्देश्य से प्रत्येक प्रांत को उसकी जनसंख्या के अनुपात में कुछ स्थान आवंटित किया जाना चाहिए, जो सामान्यतः 10 लाख की संख्या पर एक हो। लेकिन याद रखिए कि इनका जो निर्वाचन हुआ वो क्या किस तरह से हुआ? अप्रत्यक्ष तरीके से हुआ, अप्रत्यक्ष निर्वाचन हुआ, डायरेक्ट जनता के द्वारा नहीं हुआ, लेकिन 10 लाख की जनसंख्या पर एक रखा गया। फिर आप देखेंगे संविधान सभा का चुनाव और अंतरिम सरकार का गठन, ये भी आप देखिएगा। बहुत अनिच्छा के साथ कांग्रेस और लीग ने मंत्रिमंडलीय शिष्टमंडल की योजना स्वीकार कर ली। कांग्रेस प्रा-, कांग्रेस प्रांतों के गुट बनाने पर अप्रसन्न थी और लीग पाकिस्तान के ना मानने पर, यानी कि पाकिस्तान को अलग देश ना बनाने पर वो इसमें एक तरह से असहमत थी, खुश नहीं थी। और शिष्टमंडल ने लौटने से पूर्व एक घोषणा की कि उन्हें संतोष है कि संविधान बनाने का कार्य प्रमुख राजनीतिक दलों के सहयोग से चलता रहेगा, परंतु उन्हें दुख था कि कुछ बाधाओं के कारण बहुदलीय अंतरिम सरकार नहीं बन सकी। उन्होंने आशा व्यक्त की कि संभवतः ऐसा संविधान सभा के सदस्य चुनाव के पश्चात हो सकेगा। और आप देखेंगे कि संविधान सभा के चुनाव में कांग्रेस ने कांग्रेस ने 214 सामान्य स्थानों में से 205 स्थान प्राप्त किए। उन्हें 4 सिख सदस्यों का भी समर्थन प्राप्त था और मुस्लिम लीग को 78 मुस्लिम स्थानों में से 73 स्थान मिले। और इस प्रकार जिन्ना ने अनुभव किया कि दो सौ छियानवे सदस्यीय संविधान सभा में उनके पास तो केवल 73 स्थान होंगे, जो कि 25% से भी कम होंगे, और इस प्रकार वह पूर्णतः आच्छादित हो जाएंगे। और इसलिए इसके विरोध में लीग ने 16 अगस्त 1946 को सीधी कार्यवाही दिवस मनाने की का निश्चित किया और इसे प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस के नाम से भी जानते हैं। तो ये भी आप लोग याद रखिए, पूछ लेता है कई बार। वायसराय ने पंडित जवाहरलाल नेहरू को अंतरिम सरकार बनाने का निमंत्रण दिया और आरंभ में जिन्ना ने इसमें सम्मिलित होकर होना स्वीकार नहीं किया, लेकिन अंततः कुछ शर्तों के साथ वह सरकार में सम्मिलित हो गए। फिर भी उन्होंने संविधान सभा में सम्मिलित होना स्वीकार नहीं किया और संविधान सभा की बैठक 9 दिसंबर 1946 को दिल्ली में आरंभ हुई। और आप देखें 2 दिन पश्चात राजेंद्र प्रसाद को सभा का स्थायी अध्यक्ष चुना गया था और 13 दिसंबर को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने सुप्रसिद्ध उद्देश्य प्रस्ताव रखा, जिसमें भारत को एक स्वतंत्र प्रभुसत्ता पूर्ण स्वतंत्र गणतंत्र बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया था। ये पूछ लेता है, कई बार पूछ लिया है कि पहले स्थायी अध्यक्ष कौन थे, अध्यक्ष कौन थे आपके, देखिए राजेंद्र प्रसाद 9 दिसंबर 1946 में बने थे। और आप देखेंगे कि क्या देखेंगे आप लोग, कई बार आप लोग देखते हैं कि डेटों में गलती हो जाती है, कई पुस्तकों में, बुकों में हो जाती है। तो संविधान सभा की अगर हम लोग बात करें ना, तो आप लोगों को एक बात मालूम होना चाहिए कि 9 दिसंबर 1946 का संविधान सभा की प्रथम बैठक होती है और 9 दिसंबर 1946 को प्रथम बैठक के दौरान संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया गया था। ये भी आप लोग याद रखिएगा। और संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन योजना के प्रस्ताव के अनुसार किया गया था। और फिर उसके बाद 11 दिसंबर, कब? 11 दिसंबर 1946 को गठित संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया जाता है। कब? 11 सितंबर को, 11 दिसंबर को, माफ करिए। और उसके बाद आप देखेंगे कि 13 दिसंबर को पंडित नेहरू ने जो उद्देश्य प्रस्ताव है वो रखा संविधान सभा के सामने, तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। क्या करें, कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं आप देखिए, और हमसे भी गलती हो जाए तो आप लोग सुधार के नीचे लिख दिया करिएगा, किताबों में भी कई बार गलती हो जाती है। अंतरिम मंत्रिमंडल सरकार देख लीजिए, ये सदस्य हो गए, ये विभाग हो गए इनके। इसमें आप देखेंगे कि पंडित जवाहरलाल नेहरू, क्या पंडित जवाहरलाल नेहरू एक कार्यकारी परिषद के उपाध्यक्ष थे, विदेश मामले और राष्ट्रमंडल से संबंधित मामले इनके अंडर में थे। सरदार वल्लभ भाई पटेल को देख लीजिए, ये आप देखें गृह, सूचना प्रसारण विभाग और रियासत संबंधी मामले थे। पंडित जवाहरलाल नेहरू क्या प्रधानमंत्री थे पहले, और साथ में याद रखिए बलदेव सिंह ये उद्योग और आपूर्ति विभाग के मंत्री थे, इनके पास विभाग था। सी राजगोपालाचारी ये आप देखेंगे शिक्षा विभाग था। सी एच भाभा कार्य खान और बंदरगाह था। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद खाद्य एवं कृषि विभाग था। अरुणा आसफ अली रेलवे विभाग था। जगजीवन राम श्रम विभाग था इसमें, ठीक है। ये अंतरिम मंत्रिमंडल है। और लीग के सदस्यों में देखें तो लियाकत अली खां ये वित्त विभाग था इनके पास। आई आई चुंदीरकर गर ये वाणिज्य विभाग था। जोगेंद्रनाथ मंडल विधि विभाग था। गजनफर अली खां स्वास्थ्य विभाग था। अब्दुल रब नश्तर ये संचार विभाग था इनके पास, क्या था? संचार विभाग था। इसके बाद एटली की घोषणा होती है, ये 20 फरवरी 1947 की बात है। 20 फरवरी 1947 की अपनी घोषणा में ब्रिटिश प्रधानमंत्री श्री एटली ने जून 1948 तक प्रभुसत्ता भारतीयों के हाथों में, यानी कि आज़ादी भारतीयों के हाथों में सौंपे जाने की घोषणा कर दी। इसके साथ ही कैबिनेट मिशन द्वारा अस्वीकार किए गए भारत के विभाजन को इस योजना में स्वीकार कर लिया गया और इस घोषणा के होते ही लीग ने भारत विभाजन के लिए एक खूनी संघर्ष का आरंभ किया। भारत में कलकत्ता, आसाम, पंजाब, उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में भीषण सांप्रदायिक दंगे आरंभ हुए और इस घेरा और आतंकी वातावरण में भारत की एकता बनाए रखना संभव नहीं लग रहा था और शायद यही कारण था कि कांग्रेस विभाजन की बात को स्वीकार करने के लिए बाध्य हो गई। और इसी को आप देखिए कि गांधी जी की गलती भी मानते हैं कई लोग, गांधी जी को जिम्मेदार ठहराते हैं कि गांधी जी का और कांग्रेस की वजह से भारत का विभाजन हुआ। लेकिन मुझे लगता है कि इस समय जो परिस्थिति बन गई थी उसके आगे कोई विकल्प भी नहीं था। आप समझ रहे हैं, पाकिस्तान को अलग करने के सिवाय कोई विकल्प भी नहीं था। आप भी तो देखते हैं नॉर्मल, आपने देखा होगा किसी परिवार में तीन चार भाई हों, उन भाइयों में अगर लड़ाई होती हो तो आप देखेंगे माँ बाप यही करते हैं, क्या करते हैं कि उन सबको अलग कर देते हैं कि भाई जब अलग हो जाइए अब आपकी लड़ाई शांत हो जाएगी। तो ये यही मुझे लगता है उस समय कांग्रेस ने किया और गांधी ने किया। और आप देखिए उस समय कहते हैं कि जब ये दंगे हुए, फसाद हुए, तो लाखों लोग मारे गए और कहते हैं कि आप देखिए कि करोड़ों लोग प्रभावित हुए इन दंगों से। माउंटबेटन योजना, इन्हें इसे आप लोग तीन जून योजना भी के नाम से जानते हैं। तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस की बात है। कांग्रेस और लीग दोनों ने ही एटली की घोषणा का स्वागत किया, क्योंकि लीग को, मुस्लिम लीग को उनका जो चाह रहे थे वो मिल गया। और माउंटबेटन ने 24 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को गवर्नर का पद ग्रहण किया और लंबे विचार विमर्श के बाद अंततः माउंटबेटन इस नतीजे पर पहुंचे कि अब भारत का विभाजन ही सही सभी समस्याओं का हल है। माउंटबेटन ने कांग्रेस के प्रमुख नेताओं को भारत विभाजन के लिए तैयार कर लिया। गांधी जी हों, अबुल कलाम आजाद हों, भारत विभाजन के सख्त खिलाफ थे ये लोग, लेकिन बाद में गांधी जी भी तैयार हो गए। वैसे गांधी जी ने माउंटबेटन के समक्ष यह प्रस्ताव रहा कि देश का को विभाजन से बचाने के लिए, देख लीजिए इतना बड़ा त्याग आप मुझे लगता है कि कोई और नहीं देने वाला था, इतनी बड़ी बात कोई और नहीं कहने वाला था। क्या कहा गांधी जी ने कि जिन्ना को, मोहम्मद अली जिन्ना को प्रधानमंत्री बना दिया जाए, मंत्रिमंडल चुनने का अधिकार दे, दे दिया जाए। गांधी जी के इस प्रस्ताव का जवाहरलाल नेहरू और सरदार पटेल ने तीव्र विरोध किया था। आप देखिए गांधी जी ने यहां तक कह दिया कि मतलब आप देखिए भारत एक बना रहे, इसका प्रधानमंत्री मोहम्मद अली जिन्ना बन जाए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। और देखिए एक तरफ आप देखिए कि कौन, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल साहब इसका विरोध कर रहे थे, क्योंकि आप देखिए कि वो किस तरह का भेदभाव करते अगर प्रधानमंत्री बन भी जाते तो, क्योंकि आप देखिए उनकी तो सोच ही एक बन चुकी थी कि अलग धर्म के नाम पर उन्हें देश चाहिए। कांग्रेस और लीग नेताओं से बात करके माउंटबेटन अपनी योजना की स्वीकृति के लिए लंदन गए और इकतीस मई को पुनः वापस आए और इसके बाद कांग्रेस और लीग ने इस योजना पर अपनी स्वीकृति प्रदान कर दी और ब्रिटिश सरकार ने तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को विभाजन की योजना प्रकाशित की और जिसे तीन तीन जून की योजना या माउंटबेटन योजना भी कहा जाता है। इसमें मुख्य प्रावधान क्या क्या थे? इसमें कहा गया कि हिंदुस्तान को दो भागों यानी कि भारतीय संघ और पाकिस्तान में बांट दिया जाएगा। इन दोनों की सीमाएं निर्धारित करने के लिए पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत, सीमांत प्रांत, असम के सिलहट जिले और सिंध में जनमत संग्रह द्वारा यह पता किया जाएगा कि वे किसमें किसमें शामिल होना चाहते हैं, भारत में रहना चाहते हैं या भारत से बाहर पाकिस्तान में जाना चाहते हैं।
हिंदुस्तान की बंटवारे की पूर्व पंजाब और बंगाल की सीमा निर्धारण का फैसला होगा और इसके लिए इन प्रांतों की विधानसभाओं को दो वर्गों में बांटा जाएगा। ए आप मुस्लिम बहु बहुसंख्यक जिलों का वर्ग और बी में हिंदू बहुसंख्यक जिलों का वर्ग। और ये वर्ग इस बात का निर्णय करेंगे कि वे ये किसमें शामिल होंगे, और अगर एक वर्ग विभाजन नहीं चाहेगा दूसरा तो, और दूसरा चाहेगा तब भी विभाजन कर दिया जाएगा। और इसीलिए आप देखते हैं कि पाकिस्तान जो पंजाब हम लोग देखते हैं ना, इसका कुछ हिस्सा पाकिस्तान में भी चला गया था। इन कार्यों को करने के लिए हिंदुस्तान की संविधान सभा को दो भागों में बांटा गया, भारतीय संघ की संविधान सभा और पाकिस्तान की संविधान सभा। इन दोनों राज्यों को डोमिनियन स्टेटस दिया गया और देसी रियासतों को इस बात की पूरी छूट होगी कि वह किस डोमिनियन में शामिल होंगे। यदि कोई रियासत किसी भी शामिल किसी में शामिल नहीं होनी चाहिए चाहेगी तो ब्रिटेन के साथ उसके संबंध पहले जैसे बने रहेंगे। इसमें हैदराबाद आप देखिए, जूनागढ़ देखिए, जम्मू कश्मीर अभी तक विवाद बना रहा है उसका। सिंध और बलूचिस्तान के मामले में समृद्ध प्रांतीय विधानमंडल को सीधे निर्णय लेना था और कांग्रेस ने इस योजना को 3 जून को ही स्वीकार कर लिया था, जिसकी 14 जून को कांग्रेस महासमिति ने पुष्टि कर दी थी। इस प्रस्ताव को गोविंद बल्लभ पंत ने प्रस्तुत किया था और इस बैठक में कुल 218 सदस्य थे, जिनमें से इकसठ ने इस प्रस्ताव के विपक्ष में वोट किया था या निरपेक्ष थे। और प्रस्ताव के प्रमुख विरोधी थे चौथे राम गैडवानी, डॉक्टर किचलू, पुरुषोत्तम दास टंडन, मौलाना हफीजुर्रहमान इत्यादि। और आप लोगों को एक और बात बता दें, हमारे देश में बहुत सारी रियासतें भी थी, उन्हें एक करने का जा आ, काम किसने किया? आप देखिए वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब ने। और उसकी भी एक कहानी है, कहते हैं कि वो गन्ना, मतलब आप सोचिए कि बड़े प्यार से समझाते थे पहले, और जो मान जाते थे चलिए अच्छी बात है, हम तुम्हें बहुत सारी शक्तियां दे देंगे अगर तुम हमारे अंदर शामिल होते हैं, भारत में ही रहते हो। और अगर उन्होंने तू ता की तो, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि वो जनता जो थी वो आज़ादी की लड़ाई लड़ रही थी और आज़ाद होना चाह रही थी, तो आप देखिए उनसे कह दिया गया कि आपकी जनता तैयार बैठी है आपके विरुद्ध, हम थोड़ी सी हवा देंगे और आपको ही एक तरह से आप देखिए उठा के नीचे कर देगी। तो बहुत सारी रियासतें आराम से शामिल हो गई और जो नहीं हुई तो ज़बरदस्ती हो गई। 10 जून 1947 को दिल्ली में मुस्लिम लीग ने अपनी बैठक में इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया और 4 जुलाई 1947 को ब्रिटिश संसद में भारतीय स्वाधीनता विधेयक प्रस्तुत किया गया। 15 जुलाई को वह बिना किसी संशोधन के हाउस ऑफ कॉमन्स से और 16 जुलाई को हाउस ऑफ लॉर्ड्स से पास हो गया। और इसके बाद 18 जुलाई 1947 को इंग्लैंड के सम्राट ने उस पर हस्ताक्षर कर दिए। तो इन डेटों को भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। भारत का विभाजन और स्वतंत्रता की प्राप्ति, इसके बारे में भी जान लीजिए आप लोग।
आप देखेंगे माउंटबेटन योजना के आधार पर ब्रिटिश संसद ने 18 जुलाई 1947 को भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 को पास कर दिया और इस उपबंध द्वारा ही 15 अगस्त 1947 को भारत का विभाजन हुआ। और माउंटबेटन योजना के अनुसार 14 अगस्त 1947 को देश का विभाजन करके पाकिस्तान की स्थापना की गई और जिन्ना जिसके प्रमुख गवर्नर जनरल और लियाकत अली प्रथम प्रधानमंत्री बनते हैं। और 15 अगस्त 1947 को भारत को स्वतंत्रता प्रदान की गई और लॉर्ड मा, लॉर्ड माउंट बेटन स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल और पंडित जवाहरलाल नेहरू प्रथम प्रधानमंत्री बनते हैं। स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल आप देखिए सी राजगोपालाचारी थे, ये भारतीय थे। और स्वाधीनता के साथ भारतीय जनता के इतिहास का एक नया युग प्रारंभ होता है और जिसने नए एवं समृद्ध भारत के निर्माण का मार्ग प्रशस्त किया। देखिए हमारा प्यारा भारत, आज का भारत दिख रहा है। और आपको बता दूं, देखिए जो पाकिस्तान आप लोग पड़ोसी देखते हैं ना, पहले ये जो बांग्लादेश है, कौन सा, ये ये भी पाकिस्तान का ही हिस्सा हुआ करता था, ये आप देखिए। और ये दोनों हिस्सा पाकिस्तान के कब्जे में थे। लेकिन आगे आप देखते हैं कि 1971 की बात है, भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध होता है बांग्लादेश की आज़ादी को लेकर। और उस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। और आप सभी जानते हैं कि अभी तक के इतिहास में एकमात्र महिला बनी है प्रधानमंत्री हमारे देश में। और आप देखिए आज के पाकिस्तान को देख लीजिए, लद्दाख हो, जम्मू कश्मीर हो, पंजाब हो, राजस्थान हो और गुजरात हो, ये सभी पाकिस्तान के से राज्य लगते हैं हमारे। और बांग्लादेश से आप देखें पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। तो इस तरह का भारत आते आते आप देखिए कितना कुछ खोना पड़ा, क्या क्या होना पड़ा। और भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 के अनुसार पाकिस्तान के राज्य क्षेत्र में पूर्वी बंगाल, पश्चिमी बंगाल, सिंध और उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत सम्मिलित हुए और पूर्वी बंगाल प्रांत में असम का सिलहट जिला भी सम्मिलित होगा। देसी रजवाड़ों रजवाड़े दोनों में से भारत और पाकिस्तान किसी भी डोमिनियन में सम्मिलित हो सकते हैं और दोनों डोमिनियन और प्रांतों का संचालन 1935 के अधिनियम के अनुसार उस समय तक चल चलाया जा, जाएगा जब तक कि संबंधित संविधान सभा इसके लिए कोई संवैधानिक व्यवस्था नहीं कर लेती है। तो इस तरह से आप देखेंगे तो आपका जो भारत की स्वतंत्रता की ओर जो टॉपिक है ये भी कवर हो जाता है। तो इसे भी पढ़ लीजिएगा, एक से दो बार देखिएगा और निकल जाइएगा आराम से। और आपके पास टाइम है अगर तो आप सभी NCERT बुक्स जरूर पढ़ें, एक बेस आपका मजबूत होगा। ठीक है, अगली क्लास में हम लोग मिलेंगे। भारत में जो सांप्रदायिकता हुई और देश का विभाजन हुआ जब पाकिस्तान अलग हुआ, तो उसके बारे में एक विस्तार से चर्चा करेंगे। ठीक है, आपके कुछ सवाल हों, सुझाव हों, सलाह हो तो आप लोग नीचे दे सकते हैं, बता सकते हैं अपने।